हेलो भाइयों, आज हम यहाँ पर बात करेंगे जो आज के दिन ECS CYPRUS T10 का तीसरा और चौथा मुकाबला होगा। तो इस मैच की पूरी जानकारी आपको वीडियो में समझाऊंगा, आपको एक एक प्लेयर के स्टैट्स बताऊंगा। बस आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो जो है आपको लास्ट तक वॉच करना है। ये जो मुकाबला है देखो स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पर चार बज के पंद्रह मिनट पर ये मैच स्टार्ट होने वाला है और सेम ग्राउंड जहां पर अब तक के सारे मुकाबले खेले गए ना, वहीं पर ये मुकाबला खेला जाएगा। ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। सबसे पहले भाइयों, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो और अगर आपने अब तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है ना, तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पे क्या होगा, देखो यहाँ पर आपको फाइनल टीम तो मिलती है, लेकिन उसके अलावा ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर आपको यहाँ पर मिलेगा और जो भी न्यू प्लेयर्स खेलेंगे उनके स्टैट्स भी आपको यहीं पर मिलेंगे। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है, एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो वहां पर जो पहला कमेंट आपको मिलेगा उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो ये दोनों ही बहुत आसान तरीके हैं जिनसे जाकर आप टेलीग्राम चैनल को बहुत आसानी के साथ जाकर ज्वाइन कर सकते हो। बात करें यहाँ पर पिच रिपोर्ट की, तो पिच रिपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो आपको बताएं कि भाई यहाँ पर आर्टिफिशियल विकेट्स यूज होते हैं, तो कोई मतलब ज्यादा चेंज तो होने वाला नहीं है। 28 मुकाबले यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं, 13 जीते बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, 15 में चेज हुआ है। इसका क्या मतलब है कि टॉस का यहाँ पर कुछ खास इंपॉर्टेंस नहीं है। एवरेज स्कोर यहाँ पर 110 से 140 के बीच में बनता हुआ आपको नजर आता है ज्यादातर, क्योंकि थोड़ा सा ये हाई स्कोरिंग अब तक ये वेन्यू रहा है, ये तो आपको पता ही होगा। अब देखो पहले बात कर लेते हैं निकोजिया फाइटर्स की टीम की। तो निकोजिया फाइटर्स की टीम की लास्ट मैच में क्या प्लेइंग इलेवन रही थी विद बैटिंग ऑर्डर। तो देखो ओपन किया था रुमेल अहमद और अनवर हुसैन ने, वन डाउन आए थे मोहम्मद तनवीर, फिर आए थे यहाँ से उस्मान मोहम्मद, फिर आए थे यहाँ से आशीष बाम नंबर 5 पे आए थे, उनके बाद में मिनहाजुद्दीन सीजन है, फिर एलवी चौधरी, यहाँ पर सकीर हुसैन, यहाँ से वकस रहमत है, सौरभ अहमद है और मोनिरुल इस्लाम नंबर 11 पर आए थे। तो ये इनकी प्लेइंग 11 थी लास्ट मैच के अंदर। इसमें अगर कुछ चेंज होता है तो वो अपन को जब बैटिंग ऑर्डर इनका आएगा उससे पता चल जाएगा। अब देख लेते हैं यहाँ पर स्टैट्स। तो देखो स्टैट्स की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ ना, तो इनके अगर आप स्टैट्स देखोगे तो यहाँ पर इनकी तरफ से ओपन किसने किया था, रुमेल अहमद, और उनके साथ में यहाँ पर आए थे अनवर हुसैन। रुमेल अहमद की अगर मैं बात करूं तो दो मैच खेला है, पहले मैच में 4 रन किए थे, नीचे बैटिंग की थी इसने, और दूसरे मैच में ओपनिंग आया, 20 रन किए, 2 ओवर डाले, विकेट लेस जरूर था, लेकिन ये जो बंदा है आपके लिए ग्रैंड लीग में काम आएगा, ये चीज आप ध्यान में रखना, क्योंकि ये बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी किया था लास्ट मैच में। बात करूं यहाँ पर अनवर हुसैन की, तो इसके नाम आप देखो दो मैच खेला है, पहले में 22 रन 0 विकेट है, दूसरे में 48 2 विकेट है। मतलब बैटिंग भी कर रहा है अनवर हुसैन और साथ के साथ बॉलिंग भी पूरे 2 ओवर की करवा रहा है। तो भाई अनवर हुसैन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक यहाँ पर बन जाता है, ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। नंबर 3 पर आएंगे मोहम्मद तनवीर, ये भी आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों देगा। पहले मैच में 16 रन 1 विकेट है, दूसरे में 6 रन 0 विकेट है, तो इंपॉर्टेंट रहेगा ये।
उस्मान मोहम्मद की बात करूं तो पहले मैच में इसको बैटिंग बॉलिंग नहीं मिली, दूसरे में चौदह रन एक विकेट था। और इसी वजह से तो मैं बोलता हूं आपसे कि आपको क्या करना है, ग्रैंड लीग ज्यादा खेलना है, क्योंकि देखो एक मैच में बॉलिंग नहीं देते, अगले मैच में बैटिंग बॉलिंग सब मिल जाती है। तो आपको कोशिश क्या करना है कि ग्रैंड लीग ज्यादा खेलना है, ये तो मैं आपको बता ही चुका हूँ, बार बार बता रहा हूँ ये चीज मैं आपको। नंबर पांच पर आएंगे आशीष बाम, इनकी अगर मैं बात करूं तो एक रन है और चार नोट आउट है। ओवरऑल अगर आप देखोगे उनतालीस टी टेन में दो सौ अट्ठावन, तेरह का एवरेज है। यहाँ से मिनाउद्दीन की बात करूं तो पहले मैच में एक विकेट था, दूसरे मैच में इनको बॉलिंग नहीं करवाई थी क्योंकि दूसरे मैच में इनके ओवर कट के उस्मान मोहम्मद को मिल गए थे। ये चीज आप ध्यान में रखना कि ओवर यहाँ पर चेंज होते रहते हैं कि भाई कि कभी इसको बॉलिंग करवा देंगे, कभी उसको बॉलिंग करवा देंगे लोग। फिर आएंगे यहाँ से एलवी चौधरी। एलवी चौधरी की अगर मैं बात करूं तो वैसे तो एलवी चौधरी बहुत अच्छा प्लेयर है, आपने इसको ओपन करते हुए भी पहले देखा होगा, लेकिन अभी क्या है ना, टीम इसको ओपन तो करवा नहीं रही, साथ के साथ इसको बॉलिंग भी नहीं मिल रही। आप देखो जीरो है, नो बैटिंग है, इसके नाम अगर आप देखोगे पचपन टी टेन में एक सौ तैंतीस रन, सात विकेट है। सकीर हुसैन आएंगे, पहले में नो रन क्योंकि ऊपर बैटिंग किया था, दूसरे में इसकी बैटिंग नहीं आई थी। फिर आएंगे यहाँ से वकस रहमत, तीन और नो बैटिंग, कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। सौरभ अहमद, ये जो बॉलर है ना सौरभ अहमद, बहुत अच्छा बॉलर है, ये आपकी टीम में बिल्कुल यहाँ पर मेरे हिसाब से होना चाहिए। अब देखो पहले मैच में एक विकेट था, दूसरे में विकेट लेस है, लेकिन दो दो ओवर अपने पूरे डालता है। और आप रिकॉर्ड भी देख लो, बयालीस मैच में इसके नाम चौबीस विकेट है और ये डेथ में भी आ जाता है, ये चीज आप ध्यान में रखना। मोनिरुल इस्लाम यहाँ पर आ जाएंगे, पहले मैच में बॉलिंग मिली थी, दूसरे में बॉलिंग नहीं मिली। इनको आप ना बॉलिंग फर्स्ट जब इनकी टीम करे तब ग्रैंड लीग इसके अंदर ट्राई कर सकते हो। बाकी अभी के लिए मैं स्मॉल लीग में इनको ज्यादा सजेशन दूंगा नहीं कि आप इनको स्मॉल लीग की टीम में रखो। तो यहाँ से देखो इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन बनते हैं आपके लिए, तो अगर इंपॉर्टेंट प्लेयर आप देखोगे यहाँ से तो देखो यहाँ से रुमेल अहमद ग्रैंड लीग में रोटेट कर सकते हो, उतना सेफ पिक है नहीं। अनवर हुसैन इनका सबसे अच्छा प्लेयर है जिसको आप जरूर टीम में रखो। मोहम्मद तनवीर को आप बिल्कुल टीम में रख सकते हो। इनके अलावा उस्मान मोहम्मद ने क्योंकि लास्ट मैच में बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों की थी, ट्राई कर सकते हो। बाकी मेरे को यहाँ से कोई खास ऑप्शन लगे नहीं। बाकी दूसरी तरफ अगर आप देखोगे यहाँ पे, तो यहाँ से आप यहाँ पर टीम में किसको रख सकते हो, तो देखो यहाँ से सबसे इंपॉर्टेंट बनता है आपके लिए सौरभ अहमद, बहुत अच्छा प्लेयर है। और इसके अलावा अगर टीम पहले बॉलिंग करे तो आप मोनिरुल को रख सकते हो। बाकी मेरे को कोई उतने खास प्लेयर यहाँ पर लगे नहीं जिनको आप टीम में रख सकते हो। बाकी इनके स्टार्टिंग डेथ ओवर कौन डालेंगे वो यहाँ पर अपन देख लेते हैं। तो इनकी तरफ से देखो स्टार्टिंग ओवर डाल रहे हैं अनवर हुसैन और उनके साथ में आ रहे हैं मोहम्मद तनवीर, और डेथ के अंदर यहाँ पर आ रहे हैं यू मोहम्मद, इनके अलावा एम तनवीर और रुमेल अहमद यहाँ पर डेथ में बॉलिंग करवा रहे थे। और ये सब जो स्टैट्स आपको दिख रहे हैं ये बेंच के प्लेयर है, और भी बेंच पर प्लेयर है जिनके स्टैट्स आप देख सकते हो, आगे आपको दिख जाएंगे। तो ये बाकी और भी प्लेयर है जो कि बेंच पर है, अगर कोई खेलता है तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी लेके रख सकते हो जो कि आपके काम आ जाएगा अगर कोई इनमें से खेलता है तो। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर दूसरी टीम की, क्या प्लेइंग इलेवन रही थी लास्ट मैच में विद बैटिंग ऑर्डर। अब देखो इनकी तरफ से ओपन किया था जिसन महमूद और नीरज तिवारी ने। फिर आए थे मंगला गुनासेकरा, फिर तरनजीत सिंह आए थे, फिर प्रसाद सुरंगा। प्रसाद सुरंगा से पता होगा आपको बीच में इन लोगों ने ओपन भी करवाया था। फिर मोहम्मद इकरम, इससे भी ओपन करवा रखा है, लेकिन इनकी टीम का भी वही फिक्स नहीं है। फिर आते हैं हरदीप सिंह, फिर आते हैं यहाँ से वंशम, इनके बाद में आएंगे चमी कुमारा, गुरदीप शर्मा और उनके बाद में मंजूर अली लास्ट में यहाँ पर आए थे। तो ये इनकी प्लेइंग इलेवन रही थी लास्ट मैच में विद बैटिंग ऑर्डर। अब इनके प्लेयर के स्टेट्स यहाँ पर अपन देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे कि ओपन किसने किया था, जिसन महमूद और नीरज तिवारी ने। जिसन महमूद भाई बहुत अच्छी फॉर्म में रहा है अब तक, आप देखो इक्यावन नोट आउट दो है, छत्तीस नोट आउट इकतीस, बहुत अच्छा इसने किया है। नीरज तिवारी देखो इसको ना उतना मौका नहीं मिला, अदरवाइज बहुत तगड़ा प्लेयर है ये। पहले मैच में एक रन एक विकेट है, फिर जीरो रन है, फिर बत्तीस एक विकेट है, फिर आठ रन एक विकेट है। ओवर इसको दो दो नहीं मिल रहे, लेकिन एक एक ओवर में भी ये बंदा काफी अच्छा परफॉर्मेंस करके दे रहा है। मंगला गुनासेकरा बहुत अच्छा प्लेयर है, चार मैच जो इसने खेले उसमें सात ओवर डाले जिसमें इसके नाम तीन तो विकेट है और बल्ले से अगर आप देखोगे बीस, पैंतीस और सैंतालीस है। तरनजीत सिंह की बात करूं तो चार मैचेस में अगर आप देखोगे तो छह ओवर डाल के इसके नाम यहाँ पर दो विकेट है और बल्ले से भी चौरासी, एक, सात नोट आउट और इक्कीस है। हालांकि पहले वन डाउन बैटिंग कर रहा था, फिर टीम ने इसको नीचे भेज दिया था। प्रसाद सुरंगा कुछ मैच में ओपन किया है, लेकिन रिकॉर्ड इसके उतने खास है नहीं, जीरो तीन, नौ बैटिंग और छह है। मोहम्मद इकरम अगर ओपनिंग करता है तो आप ट्राई कर सकते हो, इक्कीस, नौ बैटिंग और चार है। तो यहां से अगर आप देखोगे कि इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर मेरे हिसाब से ऐसे जिसन महमूद बहुत अच्छे प्लेयर हैं जिनको आप रखना चाहोगे। नीरज तिवारी हैं, मंगला गुनासेकरा बहुत अच्छे प्लेयर हैं, तरनजीत सिंह को भी आप बिल्कुल रखो। मोहम्मद इकरम को आप तब रख सकते हो जब ये ओपनिंग करे, अदरवाइज उतना इंपॉर्टेंट यहाँ पर मेरे हिसाब से नहीं रहेगा ये। बाकी आगे के जो प्लेयर हैं उनके स्टेट्स अगर यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आप देखोगे कि देखो नंबर सात पर आ रहे हैं हरदीप सिंह। हरदीप सिंह जो है इसका मेन काम वो है बॉलिंग का है हरदीप सिंह का। अगर मैं आपसे बात करूं तो हरदीप सिंह ने यहाँ पर जो तीन मैचेस खेले ना उसके अंदर आप देखो कि पूरे छह ओवर डाल के तीन विकेट है और बल्ले से भी चौदह नोट आउट इसने किया है। वन सम कुछ खास रिकॉर्ड नहीं, लास्ट मैच खेला एक नोट आउट किया था अपने क्लब के लिए दस टी ट्वेंटी में एक सौ बाईस रन इसके नाम है। चमी कुमारा देखो जीरो पंद्रह नो बैटिंग नो बैटिंग, एक मैच में इसने ऊपर बैटिंग की थी उसके बाद में नीचे खेला है तो उतना खास मेरे हिसाब से रहेगा नहीं। गुरदीप शर्मा की बात करूं तो ये अच्छा बॉलर है और अपने दो दो ओवर ये यहाँ पर लगातार डाल रहा है। इसके नाम आप देखो लास्ट के जो चार मैच इसने खेले हैं उसमें दो विकेट है, लेकिन बॉलिंग इसने दो दो ओवर लगातार तीन में से करवाई है। मंजूर अली भी बहुत अच्छी बॉलिंग करवा रहा है, चार मैच में आठ ओवर पूरे डाल के चार विकेट इसके नाम है। तो यहां से ये इंपॉर्टेंट बनता है आपके लिए, गुरदीप शर्मा आपके लिए इंपॉर्टेंट बनता है और उसके अलावा हरदीप सिंह आपके लिए यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर बनता है। ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। अब देख लेते हैं इनकी तरफ से स्टार्टिंग डेथ ओवर कौन डालेंगे। तो देखो इनकी तरफ से अगर मैं बात करूँ ना यहाँ पे, तो देखो आप ध्यान से कि स्टार्टिंग ओवर डाल रहे हैं एम हमजा, हरदीप सिंह और यहाँ से आर कुमार यहाँ पर यहाँ पर डेथ में यहाँ पर के सिंह, आर कुमार और एच सिंह आपको दिख जाएंगे। बाकी इनके बेंच पे प्लेयर हैं, इनमें से अगर कोई खेलता है तो उसके भी स्टेट्स मैंने यहाँ पर दिया हुआ है जो कि आपके काम आ जाएंगे। आप बाकी ये भी प्लेयर बेंच पर हैं। तो भाइयों मैंने स्टेट्स आपको सारे बता दिए। अब सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है कि अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लेना, क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट जो रहेंगी ना सारी की सारी आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेंगी। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है एक तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में टॉप पर पिन किया हुआ आपको मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अब यहाँ पर अपन देख लेते हैं डेमो टीम। तो डेमो टीम में मैंने किस किस को रखा हुआ है वो भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो देखो डेमो टीम में मैंने इकरम मोहम्मद को रखा है क्योंकि विकेट कीपिंग सेक्शन से यही अच्छे ऑप्शन थे। बैटिंग सेक्शन से मैंने जिसन महमूद और नीरज तिवारी को रखा है। और बात करूं मैं यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन की, तो यहाँ से मैंने रखा है अनवर हुसैन, नीरज तिवारी, तरनजीत सिंह, गुरदीप शर्मा, मंगला गुनासेकरा। और बॉलिंग सेक्शन से अगर बात करूंगा तो यहाँ से हरदीप सिंह, यहाँ से एम अली और यू मोहम्मद को मैंने यहाँ पर रखा हुआ है। कैप्टन की बात करूं मैं यहाँ पे तो कैप्टन मैंने अपनी टीम में किया है मंगला गुनासेकरा, वॉइस कैप्टन मेरे तरनजीत सिंह है। लेकिन देखो ये ना फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम जो भी रहेगी वो आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे, तो आपको टेलीग्राम चैनल से जरूर ज्वाइन हो जाना है, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। तो भैया वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।